हम आज दिखाएँगे जो कि induction mein new board कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं तो वो हम दिखाएँगे कि इसका बोर्ड में पानी गिर के एक ख़राब हो गया था। तो मेरे पास एक Crompton का induction है तो इसमें पानी गिर के इसका मदरबोर्ड ख़राब हो गया तो ये रिपेयरेबल नहीं था। तो इसमें हम लोग नया किट डालेंगे, जो कि नया किट हम लोग परचेस करके रखे हैं, जो कि ऐसा है। तो हम लोग इसमें नया किट डालेंगे तो दिखाते हैं कि ये किट में क्या है। ये हमारा इक्कीस सौ वाट का किट है, जो कि तीन पी एफ़ में आती है एक और दो पी एफ़ में आती है। ऐसे करके एक दो पी एफ़ में आती है और एक तीन पी एफ़ जो पोलिस्टर कैपेसिटर है वो तीन वाले अभी आती है और एक दो वाला बोर्ड बोर्ड आती है। तो इसमें हम लोग मिला है एक पैनल और एक कुछ बोर्ड है और एक एक बोथ साइड टेप है। तो इसको हम लोग बैठाएँगे, जो कि देख सकते हो बैठाने के लिए हम लोग इस तरफ़ थोड़ा सा लग रहा है तो इसको कट करके हटाना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा इधर लग रहा है तो इसको कट करके हटा देते हैं। उसके बाद अच्छे से बोर्ड को फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद पूरा कनेक्शन दिखाएँगे हम कि कैसे करके इसमें लगाते हैं, कहाँ पे क्या लगेगा। तो अच्छे से कट कर लेते हैं इसको। तो देख सकते हो साइड में लग रहा था हल्का सा, तो इसमें हम लोग इसमें कट कर दिए हैं। तो इसको देख सकते हो इस बार अच्छे से बोर्ड बैठ गया है। तो इसमें दो स्क्रू से हम लोग टाइट कर देंगे, जो कि इसमें दो स्क्रू लगाने के जगह है, इस तरफ़ होल किया हुआ है, तो इसमें हम लोग लगा देंगे। इस सबसे पहले ये बोर्ड को दिखा देते हैं। इसमें दो दो कनेक्टर दिया हुआ है, एक बारह वोल्ट का फ़ैन के लिए है और एक अठारह वोल्ट फ़ैन के लिए है, जो कि दो दो फ़ैन आती है, एक बारह वोल्ट का फ़ैन आती है, एक अठारह वोल्ट का, जिसमें जिसका रहेगा वो लगा सकते हो। बारह वोल्ट के लिए ये सेंसर के लिए है और ये पैनल के लिए है, देख सकते हो। तो ये दो हमारा जो कॉइल लगेगा उसमें लग जाएगा। तो इसमें हमारा बारह वोल्ट का फ़ैन है, तो इसको कनेक्टर हटा दिए हैं, जो कि कनेक्टर नहीं लग रहा था। तो कनेक्टर हटाने के बाद हम लोग इसमें फ़ैन का कनेक्ट कर दिए। तो इस बार कोयल लगा देते हैं हम लोग, कोयल को जो वायर है, तो इसमें दो वायर का जगह है। तो इसमें कोयल मतलब कि एक तरफ से घूम के जाती है, एक तरफ निकल जाती है। तो इसमें दो, इस तरफ को लगा, लगाओ, किस तरफ भी लगाओ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस तरफ भी लगा सकते हो और इस तरफ भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा इसमें, देख सकते हो। इसमें हम लोग लगा देते हैं कोयल को भी, जो कि हम लोग दो दो सिरा है कोयल का, तो इसमें कोयल लगा दिए हैं। फिर दिखाते हैं आप लोगों को। तो इसमें हम लोग कोयल को अच्छे से टाइट कर देंगे, क्योंकि इसको लूज रखने से स्पार्क करती है, इसलिए बोर्ड जल जाएगा। तो इसमें कोयल को अच्छे से टाइट कर देना, जो कि जितना टाइट हो सकती है उसमें टाइट कर देना, वायर को अच्छे से स्लोपिंग कर देना, क्योंकि जब कोयल अच्छे से बैठ जाए। देख सकते हो ये सेंसर वायर है, तो सेंसर वायर हम लोग यहाँ पे लग जाएगा, जो कि इस कनेक्टर पे, और जो कि फैन लग गया। तो जो हमारा की कीबोर्ड है, जो कि कीबोर्ड का सेंस सेंस करने के लिए वो वहाँ पे कनेक्टर दिया हुआ है, उसको लगा देते हैं। तो इसमें हम लोग नाट नाट से टाइट कर देंगे इसको, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें हम लोग नाट लगा देते हैं, जो कि तीनों जगह स्क्रू है, वो स्क्रू लगा देंगे, फिर दिखाते हैं आपको। इसमें स्क्रू वगैरह तीन अच्छे से टाइट करके आप लोगों को चला के भी दिखाएंगे कि ये अच्छे से चल रहा है कि नहीं चल रहा।
देख सकते हो ये हमारा लगभग हो ही गया है। तो ना स्क्रू हमने टाइट कर दिए हैं। तो इसमें हम लोग देखा, देखते हैं कि अब इसमें हम लोगों को जो जो इसमें जो बोथ साइड टेप मिला था उसको लगाएंगे, जो कि सेंसर वायर को खोल के इसमें जो लगा देंगे, नहीं तो इसमें जो पैनल ऊपर जो लगेगा उसमें लगेगा नहीं, ऊपर उठ के बैठ जाएगा। तो इसमें हम लोग जो होल से है इसको निकाल देते हैं। उसके बाद हम लोग इसमें अच्छे से टेपिंग कर देंगे, जो कि दोनों साइड ही टेप है, इसको चिपकाने के लिए ही दिया हुआ है, जो कि इसमें अच्छे से फिटिंग आ जाती है। देख सकते हो ये फिटिंग हो गया है। तो इसमें हम लोग अब सेंसर में कनेक्ट कर देते हैं इसको, जो कि इसको कनेक्टर है, सॉरी कनेक्टर में से फिट कर देते हैं। तो कनेक्टर फिट करने के बाद हम लोग लाइन दे दिया इसमें, देख सकते हो इसमें लाइट भी आ गया है। तो अच्छे से इसमें फ़ैन भी चल रहा है, देख सकते हो ये फ़ैन भी चल रहा है। तो इसमें हम लोग बच इसको फिटिंग कर देते हैं, इसके ऊपर पानी लगा के गर्म करके देखते हैं गर्म हो रहा है कि नहीं अच्छे से। तो देख सकते हो इसमें हमने पूरा लाइन दे दिया। इसमें जो इसमें जो पतीला नहीं रखने से हीटिंग सेंस नहीं करती है, टिप टिप करते रहेगा। तो इसमें देख सकते हो इसमें हमने लाइन दे दिया। तो इसमें हमारा पानी उबलने लगेगा, जो कि इसमें हम लोग वोल्टेज इसको टेम्परेचर को बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। तो आसानी से board fitting हो जाती है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अगर बोर्ड ख़राब हो जाए तो नया बोर्ड परचेस करके भी लगा सकते हैं आप लोग। देख सकते हो ये पानी इतना जल्दी गर्म हो गया है। तो वीडियो अगर अच्छी लगा तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नया ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।